नमस्ते विद्यार्थी मित्रों, SIDDHI HINDI VIDYALAYA की ऑनलाइन क्लास में आप सबका स्वागत है। इसके अंतर्गत हम कक्षा तीन विषय पर्यावरण के अंदर पाठ नंबर छठा, जिसका नाम है बिना खाए कैसे चलेगा, इसके बारे में अध्ययन कर रहे थे। अगले वीडियो के अंदर हमने देखा था कि कुछ बच्चे बगीचे में बैठे थे और उन्होंने कल क्या खाना खाया था उसके बारे में चर्चा कर रहे थे, बराबर। इसके अलावा हमने देखा था ये प्रश्नों के कुछ उत्तर कि आपको कैसे पता चला कि भूख लगी है, आपके घर में कभी खाना नहीं बनाया गया हो, ऐसा हो, ऐसे आपने जो नाम थाली में लिखा है वो शाम पट में लिखे, ऐसा कई सारी बातें हमने प्रश्नों के उत्तर इसके अगले के वीडियो के अंदर जाना था। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं। उसके पश्चात है विपुल का परिवार। विपुल नाम का लड़का है, उसके परिवार की बात यहाँ पर हो रही है। विपुल के परिवार में चार सदस्य हैं। कितने सदस्य विपुल के परिवार में? चार सदस्य हैं। विपुल के परिवार में कुछ लोग कई चीज़ें नहीं खाते हैं जो वह खाता है। क्या है कि चार परिवार सदस्य चार है, उसमें से कुछ लोग ऐसे हैं जो वो चीज़ें नहीं खाते जो वो खाता है। सोचिए उसके परिवार के लोग वे चीज़ें खाते ही नहीं है या खा नहीं सकते, ऐसा क्यों? बराबर। अब सोचना कि भाई उसके परिवार वाले वो चीज़ें खाते ही नहीं है या फिर वो खा नहीं सकते, ऐसा कुछ भी हो सकता है। तो देख, चलो देखते हैं ऐसा क्यों हो। आइए विपुल के परिवार के बारे में जानें। तो चलिए उससे पहले विपुल के परिवार के बारे में जान लेते, फिर पता लगेगा कि कुछ लोग क्यों नहीं खाते हैं। स्कूल से घर जाते हुए विपुल एक भुट्टा लेकर आया। बराबर, स्कूल से घर जाते समय वो एक भुट्टा लेकर आया। भुट्टा तो पता है ना, मकई का सेका हुआ। वह घर आया और माँ से पूछा, माँ मुन्नी कहाँ है? उसे ही देखना चाहता हूँ, मैं उसे ही देखना चाहता हूँ। क्या कहा? घर आकर ही जी विपुल ने कहा, माँ मुन्नी कहाँ है? मैं उसे देखना चाहता हूँ। माँ ने कहा, मुन्नी ऊपर कमरे में है। माँ ने क्या कहा? ऊपर कमरे में है मुन्नी। विपुल ने दादी का हाथ पकड़कर कहा, दादी आप भी मेरे साथ ऊपर चलिए। और अपनी दादी का हाथ पकड़कर विपुल ने क्या कहा? चलिए दादी मेरे साथ आप भी ऊपर चलिए। माँ ने कहा, रुको, मैंने दादी की रोटी दाल में भिगा कर रखी है, पहले उन्हें खा लेने दो। माँ ने क्या कहा? रुक जाओ, अभी मैंने माँ की, दादी माँ की जो रोटी है वो दाल में भिगो कर रखी है, पहले उन्हें खा लेने दो। बेटा आज तो दाल में शक्कर ठीक से डाली है ना? दादी ने विपुल की माँ से कहा। क्या कहा? दादी की माँ ने विपुल की माँ से कहा कि बेटा आज तो दाल में शक्कर ठीक से डाली है ना तुमने? विपुल की माँ ने जवाब दिया, मैंने शक्कर देखी है, बढ़िया बनी है। विपुल की माँ ने क्या जवाब दिया? मैंने चखा है, दाल आज बहुत ही बढ़िया बनी हुई है। मैं दादी का खाना भी ऊपर ले जाता हूँ, कहते विपुल ने थाली उठाई। बराबर क्या हुआ कि विपुल ने कहा कि चलो मैं दादी का खाना भी ऊपर ले जाता हूँ, वो दादी ऊपर ही खाना खा लेगी। ऐसा कहकर उसने दादी के खाने की थाली उठाई और दौड़कर सीढ़ियाँ चढ़ गया। उसने दादी को भी ऊपर आने को कहा। दादी ने, दादी को भी उसने क्या कहा, आप ऊपर आइए। दादी ने कहा, जब मैं तुम्हारी उम्र की थी तब मैं इतनी देर से, इतनी देर में सीढ़ियाँ तो क्या पहाड़ भी चढ़ जाती थी। दादी ने क्या कहा, जब मैं तुम्हारी उम्र की थी, थी ना, तब तो मैं इतनी देर में सीढ़ियाँ तो क्या पहाड़ भी चढ़ जाती थी। ठीक है, विपुल भुट्टा खा रहा था। विपुल क्या कर रहा था? भुट्टा खा रहा था। अपना भुट्टा मम्मी को थमाया और हाथ धोकर उसने छोटी सी मुन्नी को उठा लिया। क्या किया? विपुल भुट्टा खा रहा था और उसने क्या किया? अपना भुट्टा मम्मी को थमाकर हाथ धोकर मुन्नी को उठा लिया। अचानक मुन्नी ने रोना शुरू कर दिया। मुन्नी कोई छोटी बच्ची होगी, उसकी छोटी बहन होगी, बराबर है, जिसको मुन्नी चिंटू ने, अरे विपुल ने उठाया होगा। यह वैसे चुप नहीं रहेगी, इसे भूख लगी है। क्या कहा? क्या कहा उसकी मम्मी ने? अब वह ऐसे चुप नहीं रहेगी, उसे भूख लगी है, कहते हुए मम्मी मुन्नी को दूध पिलाने बैठ गई। ऐसा क्या कहा? एक मिनट, हाँ ये आया, सॉरी है, अब तक आप लोगों के सामने वो पेज था। अचानक मुन्नी ने रोना शुरू कर दिया। यह वैसे चुप नहीं होगी, उसे भूख लगी है, कहते हुए मम्मी मुन्नी को दूध पिलाने बैठ गई। ठीक है, सोचिए और लिखिए। दादी सीढ़ियाँ जल्दी क्यों नहीं चढ़ पाई? क्योंकि उनकी उम्र हो चुकी थी इसलिए। दादी को कैसी दाल खाना पसंद है? दादी को मीठी दाल खाना पसंद है। आपको कैसी दाल पसंद है? हमें तीखी और मीठी दाल पसंद है। कहानी में उसके पश्चात है, कहानी में चर्चित कौन कौन से लोग भुट्टा खा पाएँगे और क्यों? एक तो विपुल खा पाएगा, उसकी मम्मी भी खा पाएगी और दादी नहीं खा पाएगी, बराबर है। क्या सभी बूढ़े लोग भुट्टा खा सकते हैं? क्यों? हाँ, नहीं खा सकते, बराबर, सभी बूढ़े लोग, क्योंकि कुछ लोगों के दांत नहीं होते हैं तो कुछ लोगों के दांत इतना काम नहीं करते हैं, इसलिए।
चार महीने तक मुन्नी केवल अपनी माँ का ही दूध पिएगी, उसका एकमात्र खाना वही है। क्यों? क्योंकि मुन्नी छोटी बच्ची है इसलिए, और छोटी बच्चियों के लिए चार महीने तक मम्मी का दूध ही अच्छा रहता है, इसलिए वो मम्मी का दूध ही पिएगी। ठीक है, ये यहाँ तक आशा रखता हूँ सबको समझ में आया होगा। इसके बाद अधिक जानकारी हम इसके अगले वीडियो के अंदर प्राप्त करेंगे। वीडियो को सुनने के लिए thank you.